आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है बिंदुओं चार माइनस एक दो और माइनस तीन दो तीन को मिलाने वाली रेखा एक समतल को बिंदु माइनस दस पाँच चार पर लंबवत मिलती है, तो समतल का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या बोला है कि इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, तो सबसे पहले हमारे पास मान लो ये समतल है और ये हमारे पास क्या है, एक रेखा है, ये हमारे पास क्या है, रेखा है। अब यहाँ पर हमें क्या बोला है कि बिंदु, ये बिंदु मान लेता हूं मैं ए है, ये बिंदु मान लेता हूं मैं बी है, तो बिंदु ए और बी को मिलाने वाली रेखा समतल को बिंदु माइनस दस पांच चार पर लंबवत मिलती है। तो मान लो ये हमारे पास समतल है, उस पर बिंदु है कोई माइनस दस पांच और चार, और ये जो रेखा है जिस बिंदु पर मिलती है, ये रेखा हमारे पास कौन कौन से बिंदुओं को मिलाने वाली है, ए और बी को। तो यहाँ पर हमारे पास मान लो बिंदु ए है और यहाँ पर मान लो हमारे पास बिंदु बी है, और ये हमारे पास जो रेखा है वो समतल के क्या है, लंबवत है। तो हमें क्या पूछा है, समतल का समीकरण। तो हम जानते हैं कि समतल का मानक रूप में समीकरण क्या होता है, मानक रूप में समतल का समीकरण होता है A X minus X one plus B Y minus Y one plus C Z minus का जेड वन बराबर कितना आता है जीरो, जहां पर X one Y one Z one तो हमारे पास क्या होता है, जिस बिंदु से समतल गुजरता है उस बिंदु के निर्देशांक, और ए बी और सी ये हमारे पास क्या होते हैं, समतल के दिक अनुपात या समतल के अभिलंब के दिक अनुपात, समतल के दिक अनुपात या समतल के अभिलंब के दिक अनुपात। मतलब यहाँ पर समतल का जो अभिलंब होता है वो समतल के लंबवत होता है, मतलब यहाँ पर जो दिक अनुपात आएंगे वो कौन सी रेखा के आ जाएंगे, ए बी रेखा के, क्योंकि समतल का अभिलंब होता है वो समतल के लंबवत होता है और यहाँ पर जो रेखा है वो भी समतल के लंबवत है। और हम जानते हैं कि जब दो बिंदु, यहाँ पर बिंदु क्या आ जाएगा X one Y one Z one, समतल कौन से बिंदु से गुजर रहा है, माइनस दस पांच, ये, ये जो हमारे पास रेखा है वो समतल को कौन से बिंदु पर मिलती है, माइनस दस पांच और चार, तो इस बिंदु से समतल गुजरेगा भी सही, तो X one Y one Z one की जगह तो आ जाएगा माइनस दस पांच और चार। और जो दिक अनुपात आ जाएंगे तो दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के दिक अनुपात क्या आ जाएंगे, ए का मान आ जाएगा हमारे पास X two minus X one, X two minus X one. जैसे पहला बिंदु है, मान लो हमारे पास पहला बिंदु है X one Y one Z one, और जो दूसरा बिंदु है ये है हमारे पास एक्स टू वाई टू और जेड टू। तो इस, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के जो दिक अनुपात आ जाएंगे, ए आ जाएगा X two minus X one, B आ जाएगा हमारे पास वाई टू माइनस का वाई वन, और जो सी आ जाएगा वो आ जाएगा हमारे पास Z two minus Z one. तो यहाँ पर पहला बिंदु तो क्या हो जाएगा, ये तो हो जाएगा बिंदु ए जिसके निर्देशांक X one Y one Z one हो जाएंगे, और बिंदु बी जिसके निर्देशांक क्या हो जाएंगे एक्स टू वाई टू और जेड टू। तो समतल के दिक अनुपात यहाँ से कितने आ जाएंगे, ए बराबर तो आ जाएगा हमारे पास X two minus X one, तो माइनस तीन माइनस चार, बी बराबर आ जाएगा वाई टू माइनस का वाई वन, तो दो माइनस माइनस का एक, तो दो प्लस एक, और सी बराबर आ जाएगा Z two minus Z one, तो तीन माइनस का दो। तो यहां से ए का मान कितना आ जाएगा, ए बराबर आ जाएगा माइनस का सात, बी बराबर आ जाएगा हमारे पास तीन, और सी बराबर आ जाएगा हमारे पास एक। तो ये हमारे पास क्या आ जाएंगे, यहां से निर्देशांक आ जाएंगे माइनस का सात, तीन और एक, ये तो हमारे पास ए बी सी के आ जाएंगे, और X one Y one Z one के मान क्या आ जाएंगे माइनस दस पांच और चार। तो यहां से समतल का समीकरण क्या आ जाएगा, समतल का समीकरण आ जाएगा ए निर्देशांक ए की जगह तो आ जाएगा माइनस का सात गुणा एक्स माइनस एक्स वन का मान आ जाएगा माइनस दस तो एक्स प्लस दस प्लस बी की जगह आ जाएगा तीन, वाई माइनस वाई वन की जगह आ जाएगा माइनस का पांच और प्लस सी, सी की जगह आ जाएगा एक और जेड माइनस जेड वन की जगह कितना आ जाएगा हमारे पास चार बराबर कितना आ जाएगा जीरो। इसको सरल करूंगा तो यहां से समतल का समीकरण आ जाएगा माइनस का सेवन एक्स प्लस तीन वाई प्लस जेड और यहां पर माइनस सात इंटू दस कितना हो जाएगा माइनस का सत्तर और तीन इंटू पांच माइनस का सत्तर, तीन इंटू माइनस का पांच माइनस का पंद्रह और माइनस का चार बराबर कितना हो जाएगा जीरो। तो यहां से समतल का समीकरण माइनस से गुणा करूंगा तो सेवन एक्स माइनस तीन वाई माइनस का जेड और माइनस सत्तर और माइनस पंद्रह हो जाएगा माइनस का एटी फाइव और माइनस चार माइनस का नवासी और यहाँ पर माइनस से पूरी समीकरण को गुणा कर रहा हूं तो यह आ जाएगा प्लस का नवासी बराबर जीरो। ये हमारे पास क्या आ जाएगा समतल का समीकरण। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।